Hello, hi guys, welcome to Vinayak Believers classes. So students, मैंने लास्ट के वीडियो में आपको करवाया था आपके यांत्रिक परिसज्जा और आज हम करेंगे रासायनिक परिसज्जा के बारे में पढ़ेंगे। सो, चलिए विदाउट वेस्टिंग टाइम स्टार्ट करते हैं। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा लगे तो लाइक Share subscribe करना ज़रूर कीजिएगा, भूलिएगा नहीं। सो, चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा टॉपिक रासायनिक परिसज्जा। आराम से आप सुनिएगा, देखिएगा, समझिएगा तो आपको ये याद रहेगा, ठीक है। चलिए फर्स्ट आपके रासायनिक परिसज्जा में आपके आ रहा है फर्स्ट स्थायी प्रेस। अभी मैंने आपको बताया था यांत्रिक परिसज्जा क्या होती है, जिसमें यंत्रों का यूज़ किया जाता है, राइट। उसी तरह से आपके रासायनिक परिसज्जा क्या होती है, जिसमें रसायनों का यूज़ किया जाता है, ठीक है। सो ये आप चीज़ ध्यान रखिएगा, इसीलिए इनका नाम रासायनिक और यांत्रिक परिसज्जाएं है, ठीक है। फर्स्ट देखिए स्थायी प्रेस। देखिए कुछ एक वस्त्र ऐसे होते हैं जैसे सूती है, लीनन है, इनमें प्रत्यास्थता प्रतिस्कंदता का अभाव होता है, जिसकी वजह से इनमें थोड़ा सा भी अगर इनको क्रश करो तो इनमें सलवटें पड़ जाती हैं, रिंकल्स पड़ जाते हैं। सो इनको क्या करते हैं, इनमें परमानेंट प्रेस के लिए संश्लेषित रेजिन जो होता है वो वस्त्रों पर यूज़ किया जाता है और देन क्या किया जाता है, ये परमानेंट प्रेस हो जाता है, मीन्स कि धो और पहनो वाला सिस्टम हो जाता है। इनमें सलवटें नहीं पड़ती हैं, इनमें रिंकल्स नहीं पड़ते हैं। सो इस तरह की परिसज्जा दी जाती है जिसको बोलते हैं स्थायी प्रेस। यूज़ क्या किया जाता है, संश्लेषित रेजिन। चलिए इसी के साथ नेक्स्ट देखते हैं मर्सीराइजिंग। आप ये जो टर्म है ये ध्यान रखिएगा। मर्सीराइजिंग जो है कास्टिक सोडे के घोल से वस्त्र की सतह को चिकना बनाया जाता है। देखिए मर्सीराइजिंग जो परिसज्जा होती है उसमें क्या किया जाता है, वस्त्र को कास्टिक सोडे के घोल में डाला जाता है। मर्सीराइजिंग परिसज्जा में सतह को चिकना बनाया जाता है, वस्त्र की सतह जो होती है उसको क्या किया जाता है, चिकना बनाया जाता है और आपके उसमें अवशोषण क्षमता को बढ़ाया जाता है, जिसके लिए वो क्या हो जाता है, उसको रंगना भी आसान हो जाता है। मीन्स कि उसको डाई जो करते हैं कपड़े को, फैब्रिक को जिस भी कलर में डाई करना है तो वो क्या हो जाता है, ईजी हो जाता है। कास्टिक सोडे का घोल होता है जिसके अंदर डाला जाता है। स्टूडेंट्स आप ध्यान रखिएगा कि कौन सी परिसज्जा के लिए कौन सा रसायन यूज़ किया जा रहा है, ठीक है। चलिए इसमें क्या करते हैं, देखिए इसमें आपके अवशोषण क्षमता बढ़ने का मतलब है वस्त्रों को थोड़ी देर के लिए भिगो कर रखा जाता है, जिसमें उनके रेशे क्या होते हैं, फूल जाते हैं, उनमें एब्जॉर्प्शन पावर बढ़ाई जाती है, कास्टिक सोडे के घोल में डाला जाता है। इस परिसज्जा को बोलते हैं मर्सीराइजिंग।
चलिए नेक्स्ट देखते हैं सिल्वट सनफोराइजिंग, जिसको बोलते हैं आपके सिलवट रोधी परिसज्जा, मीन्स की सिल जो फैब्रिक होता है, वस्त्र होता है, उसके ऊपर सिलवटी नहीं पड़ना, ठीक है, मतलब कि रिंकल प्रूफ रहना, वो रिंकल मतलब उसके ऊपर नहीं पड़ना, इसको बोलते हैं आप सनफोराइजिंग। और आपके इसमें यूज़ किया जाता है फिनॉल फॉर्मेल्डिहाइड और यूरिया फॉर्मेल्डिहाइड जो वस्त्रों पर यूज़ किया जाता है, देन इसको सिलवट रोधी बनाया जाता है। एक चीज़ और आप इसमें ध्यान रखिएगा, सिलवट पर जो रोधी है, सनफोराइजिंग जो परिसज्जा है, इसमें फिनॉल फॉर्मेल्डिहाइड जो होता है वो सफ़ेद, ठीक है, सफ़ेद और लाइट कलर के जो वस्त्र होते हैं उन पर यूज़ किया जाता है, और यूरिया फॉर्मेल्डिहाइड जो होता है वो डार्क कलर के वस्त्रों पर यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो सनफोराइजिंग परिसज्जा दी जाती है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम इसके अंदर आप क्या रहे जल अवरोधक। जल अवरोधक से आप समझ जाएंगे क्या होता है, इसको वाटर प्रूफ बनाना, वस्त्र को वाटर प्रूफ बनाना मीन्स कि बारिश आ जाए या उस वस्त्र पर पानी गिर जाए तो वो अंदर की तरफ नहीं जाता। सो उसके लिए क्या किया जाता है, रबड़ व ये वह नहीं है, रबड़ व प्लास्टिक यूज़ किया जाता है, रासायनिक रेजिन लगाया जाता है। इसके ऊपर क्या की जाती है, वस्त्र के ऊपर इन चीज़ों की एक परत चढ़ा दी जाती है, जिससे क्या होता है, पानी जो है आ, क्या होता है, वस्त्र के जो छिद्र होते हैं वो बंद हो जाते हैं और उसके अंदर पानी नहीं जा पाता। तो पानी क्या होता है, वो ऊपर से ही आ, स्लिप होकर नीचे चला जाता है, अंदर की तरफ नहीं जाता। सो ये होता है जल अवरोधक वस्त्र बनाना, ठीक है। जैसे इसमें आपने देखा होगा बरसात के टाइम में जो यूज़ करते हैं, बरसाती जो पहनते हैं और जिसको वो आपके अम्ब्रेला जो है यूज़ करते हैं, तो देखा होगा आपने अम्ब्रेला के ऊपर से भी पानी क्या है स्लिप होकर साइडों से निकल जाता है, वो नीचे की तरफ नहीं आता, ठीक है। चलिए अग्नि अवरोधक, अग, अग्नि अवरोधक क्या होता है, आपके आ, आपके क्या बोल सकते हैं आप, फायर प्रूफ जिसको बोलते हैं, ठीक है। फायर प्रूफ आपके वस्त्र बनाना। देखिए एस्बेस्टस के जो वस्त्र होते हैं वो फायर प्रूफ होते हैं, ये हमें पता है। और आपके इसमें क्या करते हैं, अज्वलनशील पदार्थ यूज़ किया जाता है, ज्वलनशील नहीं अज्वलनशील पदार्थ यूज़ किया जाता है। अमोनिया सल्फेट की एक मोटी परत होती है जिसको वस्त्रों पर लगा दिया जाता है। और इसके अलावा अज्वलनशील पदार्थ भी देखिए क्लोरीन युक्त रबड़ आ सकता आ जाता है, एंटीमनी आ जाता है, विनाइल क्लोराइड आता है। सो ये सब चीज़ें आ जाती है। जो ये सब क्या है, अज्वलनशील पदार्थ है जिनका यूज़ क्या किया जाता है, पत्र जो वस्त्र होते हैं उनके ऊपर इसकी परत चढ़ा दी जाती है। सो जिस वजह से ये अग्नि अवरोधक हो जाते हैं, मीन्स के फायर प्रूफ हो जाते हैं, आग लगने पर वो जलते नहीं हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं इसके अंदर कीट अवरोधी। कीट अवरोधी से आप समझ गए होंगे, कीटों से बचाना, वस्त्र को कीट जो है नुकसान नहीं पहुंचाते। सो इस तरह की इसके ऊपर परिसज्जा की जाती है जिसके अंदर आप यूज़ क्या करेंगे, फ्लोराइड घोल, फ्लोराइड का घोल यूज़ करेंगे, ठीक है। जैसे कि सिलिकोफ्लोराइड, फ्लोरीन युक्त यौगिक जो होते हैं और <clears throat> आपके पैरा डाइक्लोरोबेंजीन होता है, पैराडाइक्लोरोबेंजीन, ठीक है। तो इनका क्या किया जाता है, इसकी भी वस्त्र पर परत चढ़ा दी जाती है। सो ये क्या बन जाते हैं आपके कीट अवरोधी। इन, इन इस तरह के जो वस्त्र होते हैं इनको कीट जो है वो नुकसान नहीं पहुंचाते, क्योंकि इनको कीट अवरोधी बना दिया जाता है। नेक्स्ट आता है फफूंद रोधक। फफूंद रोधक में क्या होता है, इसमें मैग्नीशियम क्लोराइड, कैल्शियम क्लोराइड या जिंक क्लोराइड, फॉर्मेल्डिहाइड और इसके अंदर आपके टर्पेंटाइन आएगा। ये आपके वैलेंटाइन नहीं, टर, टर पे टर्पेंटाइन, ठीक है, टर्पेंटाइन मीन्स कि तारपीन का तेल बोला जाता है इसको। टर्पेंटाइन तारपीन का तेल की परत चढ़ा दी जाती है वस्त्र के ऊपर, सतह बना, सतह पर एक परत लगा दी जाती है। सो ये फफूंद अवरोधक बन जाते हैं। आपने देखा होगा कुछ वस्त्र ऐसे होते हैं जो फफूंद लगने से ख़राब हो जाते हैं, जिनके, जो वस्त्र नमी में या मॉइस्चर में रहते हैं उनके ऊपर फफूंद लग जाती है। जो वस्त्र, जो तंतु होते हैं वो आ, क्या हो जाते हैं, आ, उनको हार्म पहुंचता है, सो वो ख़राब हो जाते हैं। तो इसीलिए इस तरह की परत इस पर चढ़ा दी जाती है कि नमी में हो या कहीं भी हो, ऐसी जगह पर जहाँ सीलन हो या कुछ भी, तो वस्त्र पर फफूंद नहीं लगता। उसके अलावा देखिए आपके आ जाते हैं विरंजन। विरंजन क्या होता है, आपके ब्लीच जिसको बोला जाता है, बेसिक लैंग्वेज में ब्लीच बोल सकते हैं आप। देखिए ऑक्सीकारक विरंजक क्या होता है, ये आते हैं आपके नमी, सूर्य। ये देखिए दो तरह के विरंजक है, एक ऑक्सीकारक विरंजक है आपके इसके अंदर, जिसमें आपके देखिए नमी, सूर्य, आपके सूर्य का प्रकाश जिसको आप नेचुरल लाइट भी बोलते हैं, प्राकृतिक जो है वो प्राकृतिक विरंजन बोला जाता है जिसको, ठीक है, hydrogen peroxide, sodium hypochlorite, potassium D dichromate, sodium chloride, potassium chromate, ये सब जो होते हैं ये आपके ऑक्सीकारक विरंजक में आते हैं, ठीक है। ये सब आपके किस में आते हैं, ऑक्सीकारक विरंजक में। आप नाम ध्यान रखिएगा, ऑक्सीकारक विरंजक में क्या आते हैं, अवकारक विरंजक में क्या आते हैं, अभी मैं आपको बताऊंगी कि जो विरंजक है दो प्रकार के हैं, ऑक्सीकारक विरंजक और आपके दूसरा आपके आ जाता है अवकारक विरंजक। ये अवकारक विरंजक यहाँ देखिएगा आपके अवकारक विरंजक, ठीक है। सो अवकारक विरंजक में क्या आ जाता है, इसमें आपके स्टेनस क्लोराइड आ जाता है, स आधा स आएगा इसके अंदर स्टेनस क्लोराइड, ठीक है। उसके अलावा इसके अंदर जिंक चूर्ण, जिंक चूर्ण आ जाता है, और आपके इसके अंदर फेरस सल्फेट आता है, सोडियम हाइड्रो सल्फाइट आता है, सोडियम बाइसल्फाइट आता है। सो स्टूडेंट्स आप ये ध्यान रखिएगा कि आपके ऑक्सीकारक विरंजक में क्या आता है, अवकारक विरंजक में क्या आ जाता है। सो आपको ये नाम ध्यान रखने हैं, विरंजक दो टाइप के होते हैं। और आपको ये एक बात बता देती हूँ कि आपके जो हाइड्रोजन पेरोक्साइड जो विरंजन है ये आपके सेफ माना जाता है।
ठीक है, जो सबसे सेफ माना जाता है विरंजक वो आपके सुरक्षित विरंजक जिसको बोलते हैं वो आपके होता है हाइड्रोजन परऑक्साइड। ठीक है, अगर सुरक्षित विरंजक की बात की जाए हाइड्रोजन परऑक्साइड, और आपके ऑक्सीकारक विरंजक के नाम आपके, और उसके बाद अवकारक विरंजक यहाँ से स्टार्ट हो रहा है। ठीक है, ध्यान रखिएगा अवकारक विरंजक के नाम, ये दो तरह के विरंजक हैं, फर्स्ट एंड सेकंड। ठीक है, सो सॉरी स्टूडेंट्स, मेरा थोड़ा तबीयत ठीक नहीं होने के कारण मिसप्रिंट हो रहा है, यहाँ पर थोड़ा प्रिंटिंग में प्रॉब्लम हो रहा है। सो चलिए आप थोड़ा एडजस्ट कीजिए, मैं आपको बता रही हूँ, आप इसको नोट डाउन कर लीजिएगा, थोड़ा आप इसको करेक्शन कर लीजिएगा। ठीक है, ओके, चलिए नाउ नेक्स्ट चलते हैं आपके अवशोषण क्षमता। देखिए कुछ वस्त्र ऐसे होते हैं जिनकी अवशोषण क्षमता बढ़ाई जाती है, इसीलिए उनकी क्या किया जाता है, अमोनियम के जो यौगिक होते हैं उनसे उनकी क्या कराई जाती है, प्रतिक्रिया कराई जाती है, रिएक्शन करवाया जाता है। जैसे कि देखिए रेयोन है, सूती है, इनमें एब्जॉर्प्शन पावर नेचुरल रूप से ज़्यादा होती है और इसीलिए इसके अंदर थोड़ी बहुत एब्जॉर्प्शन पावर और के लिए अमोनियम के यौगिक से प्रतिक्रिया करवाई जाती है। उसके अलावा और भी ऐसे जो फैब्रिक हैं, सॉरी फाइबर्स हैं जिनमें अवशोषण क्षमता नहीं होती है, सो उनके अंदर अवशोषण क्षमता बढ़ाई जाती है। सो अमोनियम के यौगिक से क्या कराई जाती है, उन तंतुओं की या उस वस्त्र की क्या करवाई जाती है, प्रतिक्रिया करवाई जाती है। ये एक परिसज्जा है। ठीक है, अवशोषण क्षमता परिसज्जा आप इसको बोल सकते हैं। सो, चलिए नेक्स्ट आपके आ रहा है इसके अंदर एंटीसेप्टिक। एंटीसेप्टिक क्या होता है, वस्त्र को कीटाणु रहित करने के लिए। ठीक है, एंटीसेप्टिक घोल का यूज़ किया जाता है कि वस्त्रों को कीटाणुओं से किसी भी तरह का नुकसान ना पहुंचे और इसीलिए उनको क्या किया जाता है, विसंक्रमित किया जाता है, कीटाणु रहित किया जाता है, विसंक्रमित किया जाता है और विसंक्रमित करने के लिए आपके एंटीसेप्टिक घोल का यूज़ किया जाता है। ठीक है, उसके अलावा आपके देखिए इसके अंदर आ रहा है एंटीबैक्टीरियल। ठीक है, एंटीबैक्टीरियल जो होता है आपके, एंटीबैक्टीरियल जो परिसज्जा है इसमें अमोनियम से इसकी क्या करवाई जाती है, प्रतिक्रिया करवाई जाती है। एंटीबैक्टीरियल करने के लिए अमोनियम से प्रतिक्रिया कराई, अमोनिया से प्रतिक्रिया करवाई जाती है। क्यों? क्योंकि इसको क्या किया जाता है, वस्त्र को बैक्टीरिया अवरोधक बनाया जाता है। देखिए बैक्टीरिया अवरोधक बनाने का मतलब कि हम कुछ वस्त्र पहनते हैं जो पसीने से, पसीने के जो बैक्टीरिया होते हैं वो हार्मफुल होते हैं, वो हमारे जो वस्त्र होते हैं उनको नुकसान पहुंचाते हैं, तंतुओं को नुकसान पहुंचाते हैं, इसलिए उनको, उनसे उसको बैक्टीरिया अवरोधक बनाने के लिए, उस वस्त्र को बैक्टीरिया अवरोधक बनाने के लिए अमोनिया से प्रतिक्रिया करवाई जाती है। यानी कि वस्त्र पर किसकी परिसज्जा दी जाती है, एंटीबैक्टीरियल परिसज्जा दी जाती है। और दी किससे जाती है, अमोनिया से प्रतिक्रिया करवाई जाती है, अमोनिया का यूज़ किया जाता है और ये बैक्टीरिया अवरोधक बन जाता है वस्त्र। फिर क्या होता है, जब भी पसीना लगता है या कुछ भी, तो वो वस्त्र जो है वो ख़राब नहीं होता उस, उन बैक्टीरिया से। ठीक है।
ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट देखते हैं हम एंटी स्नैग परिसज्जा। एंटी स्नैग किसको बोला जाता है? देखिए, जो निटिंग के वस्त्र होते हैं, ऐसे वस्त्र जिनको निट किया जाता है, उन वस्त्रों को उधड़ने से बचाने के लिए, उन वस्त्रों को उधड़ने, ठीक है, वो वस्त्र ना उधड़े, उनको उधड़ने से बचाने के लिए जे पेल का यूज़ किया जाता है, जे पेल का यूज़ किया जाता है। और जे पेल जो है एक परिसज्जा है, जे पेल परिसज्जा। आपसे पूछ लिया जाए एंटी स्नैग परिसज्जा किसके लिए यूज़ होती है? निटिंग के वस्त्रों को उधड़ने से बचाने के लिए। और बेसिकली इस परिसज्जा में किसका यूज़ किया जाता है? सो आपके जे पेल परिसज्जा का यूज़ किया जाता है, ये आप ध्यान रखिएगा, ठीक है, एंटी स्नैग। देखिए, मिट्टी व दाग धब्बे अवरोधक बनाना है। ऐसे वस्त्र जिन पर मिट्टी ज़्यादा पकड़ती है, ऐसे वस्त्र जो मिट्टी जल्दी गंदे होते हैं, जिनके छिद्रों में मिट्टी रह जाती है, जो जिनके जिस वस्त्रों में मिट्टी चिपक जाती है जल्दी से या दाग धब्बे जल्दी लगते हैं, तो उनको मिट्टी व दाग धब्बे अवरोधक बनाने के लिए क्या दी जाती है? स्कॉच गार्ड परिसज्जा। ये आप नाम ध्यान रखिएगा स्टूडेंट्स, स्कॉच गार्ड परिसज्जा दी जाती है वस्त्रों पर। और इस परिसज्जा को आप क्या बोल सकते हैं? वीज़ा परिसज्जा भी बोलते हैं। इसको इंग्लिश में यूँ लिखा जाता है, ठीक है, वीज़ा परिसज्जा हिंदी में यूँ लिखा जाता है, इंग्लिश में यूँ लिखा जाता है। स्कॉच गार्ड परिसज्जा ही वीज़ा परिसज्जा है, वीज़ा परिसज्जा ही स्कॉच गार्ड परिसज्जा है। और ये किसके लिए होती है? ये होती है मिट्टी में, मिट्टी व दाग धब्बों धब्बे अवरोधक बनाने के लिए, वस्त्र को मिट्टी व दाग धब्बे अवरोधक बनाने के लिए। तो क्या होता है कि जब ये परिसज्जा दे दी जाती है तो जो वस्त्रों पर मिट्टी या दाग धब्बे होते हैं वो जल्दी से उस पर नहीं लगते, सो वो क्या होते हैं, ऊपर से ही निकल जाते हैं। सो ये वस्त्र जो है दाग धब्बे या मिट्टी नहीं पकड़ता। सिकुड़न रोधी, सिकुड़न रोधी परिसज्जा जो है आपके, इसके अंदर देखिए मौलिक आकार बनाए रखने के लिए, वस्त्रों को अपनी पूर्व आकृति में बनाए रखने के लिए क्या करते हैं, सिकुड़न रोधी परिसज्जा दी जाती है, जिसमें दो तरह की परिसज्जा होती है, लगातार होने वाली परिसज्जा। सिकुड़न रोधी परिसज्जा में आपके लगातार होने वाली सिकुड़न, जिसमें आपके देखना है सतह पर तह जमना। लगातार दो तरह की परिसज्जा होती है इसके अंदर, लगातार होने वाली परिसज्जा और आपके ढीली अवस्था का संकुचन, जिसमें हम पढ़ रहे हैं आपके सतह पर तह जमना में आता है ऊन पर पॉलीमाइड की सतह या तह जमाई जाती है, ठीक है। इस परिसज्जा में क्या होता है, लगातार होने वाली परिसज्जा में हीट सेट कर दिया जाता है। हीट सेट के द्वारा क्या होता है, इसमें वस्त्रों का आकार जो है मौलिक आकृति उनकी बनी रहती है, सतह पर तह जमाई जाती है। किस चीज़ की जमाई जाती है, ऊन पर पॉलीमाइड की सतह जमाई जाती है। और दूसरा इसके अंदर आ जाता है हेलोजिनेशन। हेलोजिनेशन में क्या किया जाता है, इसमें ऊन को क्लोरीन से प्रतिक्रिया कराई जाती है। ये आपके ऊन को क्लोरीन से प्रतिक्रिया करवाई जाती है और आपके सतह पर जो तह जमना है उसमें किसकी प्रतिक्रिया करवाई जाती है, आपके पॉलीमाइड की तह जमाई जाती है। हेलोजिनेशन में क्लोरीन की प्रतिक्रिया करवाई जाती है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा आप, लगातार होने वाली सिकुड़न की बात चल रही है। उसके अलावा देखिए ढीली अवस्था का संकुचन, ढीली अवस्था के संकुचन से मतलब है कि जिन वस्त्रों की बुनाई थोड़ी ढीली होती है उनमें संकुचन जल्दी आता है, वो सिकुड़न उनमें जल्दी आती है। सो इसलिए क्या किया जाता है, इसके अंदर भी दो तरह की होती है, ऊनी वस्त्रों के लिए मेलेमाइन, ठीक है, ऊनी वस्त्रों के लिए मेलेमाइन फॉर्मेल्डिहाइड रेजिन की परत लगाई जाती है और सूती रेयोन व लिनन के लिए यूरिया फॉर्मेल्डिहाइड रेजिन की परत लगाई जाती है। सो स्टूडेंट्स ये आप ध्यान रखिएगा, ठीक है, आपके ढीली अवस्था के संकुचन में ऊनी वस्त्रों के लिए मेलेमाइन फॉर्मेल्डिहाइड, सूती और रेयॉन लिनन के लिए यूरिया फॉर्मेल्डिहाइड। उसके अलावा हमने आप पढ़ा कि जो सिकुड़न रोधी है उसके अंदर सत, दो तरह की आती है, लगातार होने वाली परिसज्जा जो है, लगातार होने वाली सिकुड़न जो है, लगातार होने वाली सिकुड़न में सतह पर तह जमना, हेलोजिनेशन, ठीक है। सो स्टूडेंट्स ये आप ध्यान रखिएगा। सो स्टूडेंट्स ये हमारी वीडियो अभी लास्ट था इसका। सो ये हमारा आज जो है रासायनिक परिसज्जा कंप्लीट हो चुका है। So thank you so much for watching my video. मेरे साथ बने रहिए, स्टडी करते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए। शॉर्ट क्विक स्टडी जिसमें आपको शॉर्ट कंटेंट में सब कुछ मिलेगा। सो बने रहिए मेरे साथ। Thank you so much, God bless you all, bye.